गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सभी? everexam में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज आपने टाइटल देख लिया होगा कि SSC JE 2023 के लिए जो आपका पेपर आया था उस पेपर का मैं एनालिसिस तो नहीं करवा पाया क्योंकि उसमें कुछ ज़्यादा दिक्कत था ही नहीं, बहुत कम, मतलब लगता है कि पॉइंट वन परसेंट भी क्वेश्चंस ऐसे नहीं थे जो गलत थे। स्टार्टिंग में आपको लग रहे थे कि क्वेश्चन गलत थे, लेकिन क्वेश्चन गलत नहीं थे, उनके जो सॉल्यूशन है वो हंड्रेड परसेंट करेक्ट दिया हुआ था। दूसरा, अब आपको 2024 के लिए प्रिपरेशन करनी है तो उससे पहले आपको आइडिया होना चाहिए कि प्री मेंस में आ क्या रहा है, ठीक है, क्योंकि उसके बिना आप आगे प्रिपरेशन को अच्छे से नहीं कर पाएंगे। तो एक शॉर्ट आउट मैं आपको देना चाहता हूँ कि जो मेंस में आपके क्वेश्चंस आए हैं उसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस किस सब्जेक्ट के आए हैं, जिस पे आप हमेशा हंसते थे उस टॉपिक से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं, दैट इज बिल्डिंग मटेरियल, ठीक है। Building material and concrete technology से सबसे ज़्यादा वेटेज आया हुआ है, ये आप मान के चलिए, ठीक है। बहुत सारे लोग इस चीज़ को लेके मुझे बहुत क्रिटिसाइज करते थे कि सर हमेशा आप यूट्यूब पे बीएमसी स्टार्ट कर देते हैं, सोइल स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है, या, या फिर आपके पास आरसीसी स्टार्ट कर देते हैं। तो अब हम देख लेते हैं कि उनका जो वेटेज है वो क्या है, उसको पढ़ना ही बहुत ज़रूरी है क्योंकि आगे वाली प्रिपरेशंस इस पे डिपेंड करेगी कि आप किस सब्जेक्ट को कितना वेटेज दे रहे हैं एज पर द आपका ट्रेंड क्या है। क्योंकि मान लो कि आप एस सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, सोम पढ़ रहे हो और आपको सोम में बहुत इंटरेस्ट आ रहा है, लेकिन सोम के क्वेश्चंस कम आते हैं एग्जाम में, तो फिर क्या फायदा है उसको पढ़ने का। तो उसके हिसाब से आपको अपने दिमाग में अभी से माइंडसेट बनाना पड़ेगा कि इस टॉपिक को तो ढंग से हमें पढ़ना पड़ेगा क्योंकि इसके क्वेश्चंस प्री में भी ज़्यादा आएंगे और मेंस में भी ज़्यादा आएंगे। तो वही मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ, वो है मेरे पास ये SSC JE 2023 मेंस का जो सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। Building material and concrete technology से कुल मिला के 20 क्वेश्चन आए हैं, 16 आपके बिल्डिंग मटेरियल से और 4 आपके कॉन्क्रीट टेक्नोलॉजी से, तो कुल मिला के 20 क्वेश्चन, 60 नंबर का अकेला यही वाला टॉपिक आया है। It is very very important, ठीक है। उसके बाद ये जो दिख रहे हैं चार टॉपिक्स, इन चार टॉपिक्स से दस दस क्वेश्चंस आए हैं, तो इनका जो वेटेज है वो कुल मिला के आपके थर्टी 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 क्वेश्चंस का रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए कि एफएम, एचएम और ओसीएफ एक बड़ा पार्ट है और इसमें से कुल मिला के आपके 10 क्वेश्चंस आए हैं। इरिगेशन, हाइड्रोलॉजी दोनों मिला के 10 क्वेश्चंस आए हैं। सॉइल एंड फाउंडेशन इंजीनियरिंग के भी 10 क्वेश्चंस आए हैं। एस्टिमेशन कॉस्टिंग के 10 क्वेश्चंस आए हैं। सर्वे जो आपके प्री में भी अच्छा खासा वेटेज था, मेंस में भी आपके 9 क्वेश्चन आए हैं। उसके बाद बचे हैं ये तीन टॉपिक जैसे स्टील, आरसीसी और आपका एनवायरमेंट, इन तीनों से सात सात क्वेश्चंस आपके आए हैं। बात करते हैं सोम 5 क्वेश्चंस, हाईवे 3 क्वेश्चन, रेलवे 2 क्वेश्चन। तो देखो क्या है कि मैंने यहाँ पे पूरा समझा दिया आपको कि कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चंस आए हैं, सब्जेक्ट से क्वेश्चन आए हैं, लेकिन मेन चीज आप समझिए, जो सब्जेक्ट आपके थ्योरेटिकल हैं, थ्योरेटिकल हैं उनका वेटेज देख लीजिए आप भाई, बीएमसी का, बीएमसी, ठीक है, और मैं मान लेता हूं कि एफएम का बहुत सारा पार्ट, हाफ पार्ट एफएम को हटा देता हूं मैं अभी, ठीक है, इरिगेशन वाला पार्ट।
सॉइल वाला पार्ट, एस्टिमेशन वाला पार्ट, सर्वे वाला पार्ट, ठीक है, इन्वायरमेंट वाला पार्ट और आपका हाईवे और रेलवे वाला पार्ट, इन सबको मिला के आप देख लीजिए कितने क्वेश्चंस आए। ट्वेंटी क्वेश्चन ये आए हैं, इरिगेशन के आपके दस क्वेश्चन आए हैं, सॉइल के दस आए हैं, एस्टिमेशन के दस आए हैं, इसके नौ आए हैं और हाईवे और इन्वायरमेंट सर्वे हो गए, इन्वायरमेंट के सात क्वेश्चन आए हैं और हाईवे रेलवे मिला के आपके पांच क्वेश्चन आए हैं। तो बीस, तीस, चालीस, पचास, फिफ्टी नाइन और फिफ्टी नाइन और twelve, that equals to seventy one question, seventy one marks का आपका थ्योरेटिकल आया है। ठीक है, तो कुल मिला के seventy one marks, seventy one question, sorry not marks, seventy one questions आपके थ्योरेटिकल टॉपिक से आए हैं। इसका आपको समझ में आ रहा है कि थ्योरी का वेटेज ज्यादा रहेगा, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस पे ज्यादा फोकस करना पड़ेगा आपको, इस तरह से प्रिपरेशंस करनी पड़ेगी। ठीक है, तो ये आपको एक ओवरव्यू देना था जिससे कि आपकी आगे की जो पढ़ाई है उस पर आप जब भी इन टॉपिक्स को पढ़े तो एक एक्स्ट्रा फोकस लेके चले कि जो आप टॉपिक पढ़ रहे हैं उसका वेटेज क्या है as per the pre, as per the mains. यदि आप मेंस के हिसाब चलेंगे तो आपका प्री भी अच्छा होगा, ये आपको पता है, क्योंकि मेन जो नंबर आता है ना वो तो मेंस के थ्रू ही आता है, क्योंकि प्री में बहुत कम वेरिएशंस देखने को मिलता है टॉपर्स में और आप में, लेकिन मेंस में देखने को मिलेगा क्योंकि तीन नंबर का एक क्वेश्चन है, यदि आप गलती करते तो चार कटेंगे, तो वही आपका जो डिफरेंस है वो क्रिएट कर देता है। ठीक है भाइयों, तो ये आपको बताना था। दूसरा आपको बताना ये है मुझे अब कि अब यूट्यूब पे जो क्लास स्टार्ट करनी है उसमें सबसे पहले कौन सा सब्जेक्ट स्टार्ट करें, कौन सा सब्जेक्ट सबसे पहले स्टार्ट करें, पहले तो आपको मुझे ये बताना है, और दूसरा ये बताना है कि आपको चाहिए क्या, सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस, क्वेश्चन प्रैक्टिस या फिर थ्योरी के साथ क्वेश्चन, थ्योरी के साथ क्वेश्चन। आपको ये दो बार नौ बातें बतानी है। दूसरा, SSC je 2024 का जो बैच है वो लॉन्च हो चुका है, जिन बच्चों ने अभी तक इसको ग्रैब नहीं करा है वो जाके ग्रैब कर सकते हैं। इसमें आपको कंटेंट इस फॉर्म में मिलेगा जो क्लासरूम में पढ़ाया जाएगा, पूरा पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन, उसके बाद क्वेश्चंस, क्वेश्चंस के बाद उसका सॉल्यूशन, सॉल्यूशन के बाद स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस जो आपके मेंस में काम आते हैं। ठीक है, और ये स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन जो आपके प्री मेंस में आजकल बहुत ज्यादा आने लगे हैं, और 300 से 400 क्वेश्चंस आपको मिलते हैं सेल्फ प्रैक्टिस के लिए जो आपके क्वेश्चंस आंसर सॉल्यूशन की फॉर्म में मिलेंगे। ठीक है, तो इस बैच को आप परचेज कर सकते हैं। इसमें आपका आरसीसी स्टार्ट हो चुका है, कल आपकी पहली क्लास थी और आज आपकी सेकंड थर्ड क्लास होगी। इसमें इसके जो प्राइस है उनको हमने कम कर दिया गया है, तो जो बच्चों ने अभी तक परचेज नहीं कराया उनके लिए स्पेशल ऑफर था कि यदि आप जे ट्वेंटी फोर इसमें डालते हैं तो आपको ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। यदि आप ये प्रोमो कोड यूज करते हैं तो ट्वेंटी परसेंट ऑफ आपको इसमें मिल जाएगा।
ठीक है भाइयों, तो ये शॉकिंग डाटा मैंने आपको बताया है जो आपके मेंस में देखने को मिला है, इसी के हिसाब से अपनी प्रिपरेशंस को जारी रखिए, तो आगे जाके आपको काम आएगा। तो बताना है आपको कि कौन सब्जेक्ट हम स्टार्ट करें। तब तक के लिए बाय बाय। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like, share, subscribe channel. तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।